The Railwaymen नाम से एक सीरीज आई है बॉलीवुड की तरफ से, जिसको बनाया है यशराज फिल्म्स एंटरटेनमेंट ने। और आपको बता दूं कि वाईआरएफ की ये पहली वेब सीरीज है, Netflix पर अवेलेबल है और टोटल मिलाया जाए तो चार एपिसोड्स देखने के लिए आपको चार घंटे जरूर लग जाएंगे। तो कैसी है ये सीरीज, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। चार एपिसोड की ये mini series बेस्ड है एक रियल लाइफ ट्रेजिक इंसिडेंट पर, 1984 में हुए Bhopal Gas Tragedy पर, जहां एक केमिकल फैक्ट्री से मिथिल आइसोसाइनाइड जैसी जानलेवा Gas लीक हुई थी, जिसमें सिर्फ एक रात में, सिर्फ एक रात में पंद्रह हजार से भी ज्यादा जानें गई थी, जिसमें से ज्यादातर लोग तो आधी नींद में चल बसे थे। <laughs> बच्चे, बूढ़े, जवान सभी इस Gas लीक का शिकार हुए थे। और इस ट्रैजिक इंसिडेंट को एक चार एपिसोड की सीरीज के जरिए और थोड़ा एक्स्ट्रा ड्रामा और थोड़ा सा फिक्शन ऐड करके हमें दिखाया गया है। सबसे पहले तो मैं तारीफ करना चाहूंगा इस पूरे सीरीज के कास्टिंग की। R Madhawan, Kay Kay Menon, Divyendu और Babil khan इस सीरीज के लीड एक्टर्स हैं और इनकी एक्टिंग माइंड ब्लोइंग नहीं होगी ऐसा कभी हुआ नहीं होगा। स्पेशली Kay Kay Menon सर, दिल जीत लिया सर आपने। मैं तो कहता हूं Kay Kay Menon सर ने एक्टिंग नहीं की है, इस पूरे सीरीज में बस जान डाल दी है। ऊपर से जिस तरह से सीरीज को क्रिस्प रखा गया है उससे पूरे सीरीज में टेंशन का माहौल बना रहता है। हालांकि आपको एंड प्रोडक्ट पता है कि क्या होने वाला है, स्टिल सीरीज का प्रेजेंटेशन ऐसा है कि आपका मन लगा रहता है। साथ ही इस पूरे सीरीज में और खासकर लास्ट में रियल लाइफ ट्रेजिक इंसिडेंट्स के वीडियोस और फोटोज भी यूज किए गए हैं ताकि उस समय की स्थिति की गंभीरता को दर्शाया जा सके। और गंभीरता से आपको बता दूं कि इस पूरे सीरीज में कुछ एक ऐसे दृश्य है जो आपको विचलित कर सकते हैं। सेकेंड एपिसोड के लास्ट में एक मां का दूध पीते हुए छोटे से बच्चे का फुटेज है। भाई मैंने लिटरली आंखें बंद कर दी थी वो सीन देखकर और मेरे आंखों में पानी था। हम बस इमेजिन ही कर सकते हैं, बट जिस टाइम में ये ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ होगा और पंद्रह हजार से भी ज्यादा जानें गई होंगी, कितने ही लोगों ने अपनों को खोया होगा। एनीवेज, ज्यादा इमोशनल ना होकर अगर सीरीज को टेक्निकली जज करने की कोशिश करें तो मुझे स्टोरी लाइन और एक्टिंग वाइज कहीं पर भी दिक्कत नहीं है। इवन इस पूरे सीरीज में जो एक इंटेंस Music बजते रहता है एंड वो वो सांस वाला एक बीजीएम है, वो गूज़बम्प देता है एंड आपको सिचुएशन के साथ जोड़े रखता है। Overall this series is thrilling और टेंशन के साथ आपको पूरे चार एपिसोड्स रियलिटी और फिक्शन का एक ट्रेजिक इंसिडेंट दिखाने की कोशिश करती है और उसमें सक्सेस भी होती है। सीरीज में अपने संदीप भैया यानी सनी हिंदुजा, Divyendu भट्टाचार्य, रघुवीर यादव, जूही चावला और मंदिरा बेदी का भी एक इंपॉर्टेंट कैमियो अपीयरेंस है और उन्होंने भी अच्छा काम किया है। हाँ, सीरीज में गालियां हैं बीच बीच में, लेकिन किसी भी तरह का कोई वल्गर सीन नहीं है एंड बहुत सारे ग्राफिक कंटेंट है, चीर फाड़, डेड बॉडीज वगैरह वगैरह, तो बच्चों को दूर रखे। सिक्सटीन प्लस हो तो आराम से देख सकते हो। एंड हाँ, सीरीज में बहुत से डायलॉग्स इंग्लिश में है और अगर इंग्लिश की दिक्कत है तो हिंदी सबटाइटल्स अवेलेबल है। सो पूरे एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए मैं दूंगा इस सीरीज को 4 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।